Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हॉस्टल वार्डन पोस्ट कोड 920 का एग्जाम, जो कि HPSSC द्वारा 31 अक्टूबर को कंडक्ट करवाया गया था। फ्रेंड्स, इसके जो 106 क्वेश्चन जो थे वो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस कर लिए हैं। अब हम अगले वाले क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को जरा भी स्किप ना करें और कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड हर एक वीडियोज़ के लिए चैनल को प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 107 है, एक यथामूल्य शुल्क एड वैलोरम ड्यूटी इस पर आधारित कर है। तो ये वाला कर जो है एक वस्तु की कीमत पर आधारित है, इसमें ए वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, एक आरेखित चेक को जो बुनाया जा सकता है केवल, तो एक आरेखित चेक जो है वो केवल बैंक द्वारा बुनाया जा सकता है, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, कौन सी पंचवर्षीय योजना उसकी समाप्ति के एक वर्ष पहले ही बंद कर दी गई? तो वो वाली पंचवर्षीय योजना पंचम या फिफ्थ, पांचवी पंचवर्षीय योजना थी, इसमें डी वाला ये सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, भारत के योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? फ्रेंड्स, भारत के योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे बी टी कृष्णमाचारी, इसमें देखिए सी वाला ये सही आंसर होगा। और फ्रेंड्स, योजना आयोग को अब 1 जनवरी 2015 से उसको चेंज करके उसकी जगह नीति आयोग बना दिया गया है और नीति आयोग को भारत सरकार का थिंक टैंक भी कहा जाता है। कई बार ये वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है कि किसे थिंक टैंक कहा जाता है, तो वो कहा जाता है नीति आयोग को। नेक्स्ट देखिए, भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया? When was the integrated rural development programme IRDP? तो फ्रेंड्स, ये वाला कार्यक्रम शुरू किया गया था 1978 टू 79, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, एक काला बाजार वह स्थिति है जहां, तो इसमें देखिए बी वाला ये राइट आंसर होगा, वस्तुएं गुप्त रूप से बेची जाती हैं, वह एक काला बाजार की स्थिति होती है, इसमें बी वाला ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टैगफ्लेशन होता है एक, तो फ्रेंड्स स्टैगफ्लेशन ये होता है जब कीमत सूचकांक बढ़ता है किंतु उत्पादन घटता है, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, कौन सा बैंक वास्तव में नकद शेष की निगरानी करता है? तो वो बैंक है आरबीआई, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कम ब्याज नीति कहलाती है, तो एक कम ब्याज नीति कहलाती है सस्ती मुद्रा नीति, इसमें ए वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा भारत में मुद्रा नीति का घटक नहीं है? तो फ्रेंड्स इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से पब्लिक डेप्ट जो है ये सार्वजनिक ऋण, ये भारत में मुद्रा नीति का घटक नहीं है, इसमें डी वाला ये राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में पंचवर्षीय योजना को अनुमोदन देने वाला सर्वोच्च निकाय है, तो वो वाला सर्वोच्च निकाय है राष्ट्रीय विकास परिषद, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल एनडीसी, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष के कुछ महीनों के दौरान जब लोग जॉब ढूंढने में अक्षम होते हैं तब कौन सी बेरोजगार बेरोजगारी घटित होती है? तो उसमें बेरोजगारी घटित होती है मौसमी बेरोजगारी, इसमें ए वाला ये राइट आंसर है।
नेक्स्ट देखिए, कंपनी के ऋण पत्र धारक हैं उसके, तो कंपनी के ऋण पत्र धारक उसके लेनदार होते हैं, क्रेडिटर्स होते हैं, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। Next question, IMF stand for, IMF से क्या तात्पर्य है? तो आईएमएफ की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसमें ए वाला ये राइट आंसर है। और फ्रेंड्स आईएमएफ जो है इसका मुख्यालय जो है वो वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में है और इसकी स्थापना हुई थी 27 दिसंबर 1945 को। और इसके सदस्य देश जो हैं, मेंबर्स जो हैं इसके 190, 190 इसके सदस्य देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश ब्रिक्स समूह का सदस्य नहीं है? तो उसमें से इंडोनेशिया जो है ये ब्रिक्स समूह का सदस्य देश नहीं है, डी वाला इसमें राइट आंसर होगा। देखिए फ्रेंड्स ब्रिक्स में पाँच सदस्य देश हैं, देखिए B Brazil, R Russia, I India, C China और एस से साउथ अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में सूर्य की ऊर्जा निहित है? तो सूर्य की ऊर्जा निहित होती है न्यूक्लियर फ्यूजन में, इसमें नाभिक संलयन, ये सी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, सूर्य की सबसे बाहरी परत को कहते हैं, तो फ्रेंड्स सूर्य की जो सबसे बाहरी परत होती है उसे कहते हैं कोरोना, इसमें डी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विषुववृत्त पर सूर्य प्रकाश ऊर्ध्वाधर कब होता है? तो ये होता है वर्ष में दो बार, इसमें सी वाला ये राइट आंसर होता है, 21 मार्च और 22 सितंबर को। नेक्स्ट देखिए, चट्टान की अपने स्थान पर टूटने की प्रक्रिया को कहते हैं, तो उसे कहते हैं वेदरिंग, अपक्षयन, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उष्ण कटिबंधी घास के मैदान कहलाते हैं, तो फ्रेंड्स उष्ण कटिबंधी घास के जो मैदान हैं वो कहलाते हैं सवाना, इसमें सी वाला ये राइट आंसर है। और ये ये वाले घास जो हैं अफ्रीका महाद्वीप में पाए जाते हैं, जबकि फ्रेंड्स पैम्पस और बेड़ जो हैं ये शीतोष्ण घास स्थल के मैदान है ये। नेक्स्ट देखिए, कौन सी सबसे लंबी धारा उसके काले रंग के कारण ब्लैक करंट कहलाती है? तो ब्लैक करंट जो कहलाती है वो कहलाती है क्रोशियो, इसमें बी वाला ये राइट आंसर है। और फ्रेंड्स जबकि गल्फ स्ट्रीम जो है ये उत्तरी अंध महासागर या अटलांटिक महासागर की एक गर्म धारा है, और लेब्राडोर जो है ये भी अंध महासागर की धारा है, लेकिन एक ठंडी महासागरी धारा है। नेक्स्ट देखिए, कौन सा अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है? तो अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है अल्जीरिया, इसमें सी वाला ही सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य भारत का संरक्षित राज्य कहलाता है? तो फ्रेंड्स चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से सिक्किम जो है भारत का संरक्षित राज्य कहलाता है, डी वाला ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत विश्व का डैश सबसे बड़ा देश है, तो भारत जो है विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है, इसमें सी वाला देखिए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की तटरेखा है लगभग, तो फ्रेंड्स भारत की तटरेखा लगभग 7500 किलोमीटर है, इसमें बी वाला ये सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, गंगा और सिंधु नदी तंत्र के बीच कौन सा क्षेत्र जल विभाजन का है? तो वो वाला क्षेत्र है अंबाला, इसमें डी वाला ये राइट आंसर है।
नेक्स्ट देखिए, लोकटक है एक। फ्रेंड्स, लोकटक एक मणिपुर की बहुत ही प्रसिद्ध झील है, तो इसमें बी वाला ही राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य भारत से बहती है और यमुना गंगा को जोड़ती है? तो चार ऑप्शन में से वो वाली नदी है बेतवा नदी, इसमें डी वाला ये राइट आंसर है, जो कि मध्य भारत से बहती है और ये गंगा और यमुना को आपस में जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर नाथपा झाकड़ी पावर प्रोजेक्ट स्थित है? तो फ्रेंड्स, नाथपा झाकड़ी पावर प्रोजेक्ट जो है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है और यह हिमाचल का सबसे बड़ा पावर प्रोजेक्ट है और इसकी इसकी क्षमता है लगभग 1500 मेगावाट और ये हिमाचल के किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है, ये वाले परियोजना स्थित है। अगला देखिए, कौन सा भारत की जलवायु को प्रभावित नहीं करता? तो इसमें महासागरीय धाराएँ जो वो भारत की जलवायु को प्रभावित नहीं करती हैं, बी वाला इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, भारत का कौन सा तट उग्र उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सर्वाधिक प्रभावी होता है? तो वो वाला है आंध्र प्रदेश। इसमें देखिए बी वाला ही सही आंसर है, जो कि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सर्वाधिक प्रभावी होता है। अगला देखिए, अम्ल या क्षारीय मृदा का दूसरा नाम है। तो अम्ल या क्षारीय मृदा का दूसरा नाम है कलर, इसमें सी वाला सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, मानस वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो मानस वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये असम में स्थित है, इसमें ए वाला ये सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, सर्वोत्तम गुणवत्ता का कोयला है। तो इन चार ऑप्शन में से जो सर्वोत्तम गुणवत्ता का कोयला है वो है एंथ्रेसाइट, इसमें डी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, भारत की सबसे प्रमुख यूरेनियम खदान कहाँ पर स्थित है? तो यूरेनियम की जो खदान है ये जादूगोड़ा में स्थित है, सी वाला इसमें राइट आंसर है। और फ्रेंड्स, जादूगोड़ा जो है ये माइन झारखंड के सिंहभूम जिले में स्थित है। कौन सा राज्य है वो है झारखंड और जिला है सिंहभूम। नेक्स्ट देखिए, किसी द्रव का तापमान 32 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो सेल्सियस स्केल पे में तापमान क्या है? तो उसका सेल्सियस स्केल में तापमान होगा जीरो डिग्री सेल्सियस, बी वाला इसमें राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि क्योंकि दाब में वृद्धि के साथ उत्कलन बिंदु बढ़ता है, इसमें ए वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य की पराबैंगनी किरणें पृथ्वी तक नहीं पहुँचती हैं क्योंकि पृथ्वी का वायुमंडल इससे घिरा है। तो फ्रेंड्स, पृथ्वी का जो वायुमंडल घिरा है वो ओजोन लेयर से घिरा है, डी वाला इसमें राइट आंसर है, जो कि सूर्य की पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी तक नहीं पहुँचने देती। आगे देखिए, दाढ़ी बनाने हजामत का दर्पण होता है, दाढ़ी बनाने हजामत का दर्पण होता है अवतल दर्पण, बी वाला इसमें राइट आंसर है। अगला देखिए, किस माध्यम में ध्वनि की गति तुलनात्मक रूप से उच्च होती है? तो फ्रेंड्स, ध्वनि की गति तुलनात्मक रूप से उच्च होती है लोहे की छड़ में, इसमें चार ऑप्शन में बी वाला ही सही आंसर है। अगला देखिए, भीगे हुए कपड़े स्पिन ड्रायर में इस क्रिया से सुखाए जाते हैं, तो वो वाली क्रिया होती है अपकेंद्री बल, इसमें देखिए बी वाला ही सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडलीय हवा को पृथ्वी पर डैश ने जकड़े रखा है। तो वायुमंडलीय हवा को पृथ्वी पर गुरुत्व ने जकड़े रखा है, इसमें देखिए ए वाला ही राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिन्नावर इसका अयस्क खनिज है। तो सिन्नावर जो है मरकरी का अयस्क खनिज है, इसमें डी वाला ही सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, मुद्रण में प्रयुक्त धातुओं का प्रकार इसकी मिश्र धातु है। तो ये मिश्र धातु है सीसा और एंटीमनी, बी वाला इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी गैस अग्निशामक के रूप में प्रयुक्त होती है? तो अग्निशामक में जो गैस प्रयुक्त होती है वो गैस होती है कार्बन डाइऑक्साइड, इसमें ए वाला ये राइट आंसर है। आगे देखिए, पेंसिल में क्या प्रयुक्त होता है? पेंसिल में ग्रेफाइट प्रयुक्त होता है, बी वाला इसमें सही आंसर है। अगला देखिए, कौन सा जल अपघटनी पॉलीमर है? चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से कौन सा जो है वो जल अपघटनी पॉलीमर है? तो वो है नाइलॉन सिक्स, इसमें ये डी वाला सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रियोन इस रूम में प्रयुक्त होता है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कूलेंट, शीतलक। फ्रियोन जो है वो शीतलक के रूप में प्रयुक्त होता है, जो कि रेफ्रिजरेटर में यूज होता है। आगे देखिए, कांच है एक, ग्लास इज, तो कांच एक सुपर कूल्ड लिक्विड होता है, अति शीतित द्रव, इसमें बी वाला ही राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, भारत के उत्तरी ध्रुव पर रिसर्च स्टेशन का नाम है। तो भारत का जो उत्तरी ध्रुव में रिसर्च स्टेशन है उसका नाम है हिमाद्री, इसमें सी वाला ये सही आंसर है। जबकि फ्रेंड्स दक्षिण गंगोत्री जो है वो अंटार्कटिका में पहला अनुसंधान केंद्र है भारत का, और मैत्री जो है दूसरा अनुसंधान केंद्र है, ये भी अंटार्कटिका में ही स्थित है। नेक्स्ट देखिए, हरित खाद इससे प्राप्त होती है। तो हरित खाद प्राप्त होती है हरे फलीदार पादपों का अपघटन से, इसमें डी वाला ये सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, कौन सा विटामिन बी ट्वेल्व का प्रचुर स्रोत है? तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से मिल्क जो है, दूध जो है विटामिन बी ट्वेल्व का प्रचुर स्रोत है, बी वाला राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पित्त का स्राव इसके द्वारा होता है। पित्त का स्राव होता है लीवर यकृत के द्वारा, बी वाला इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईसीजी इसके कार्य की जांच के लिए प्रयुक्त होता है। तो ईसीजी हृदय के कार्य के लिए जांच के लिए प्रयोग होता है, इसमें देखिए ए वाला ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी है? तो मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है फीमर, इसमें डी वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, प्रथम विद्युत रेलवे किस वर्ष खुला था? तो फ्रेंड्स भारत में प्रथम विद्युत रेलवे चली थी तीन फरवरी 1925 को, इसमें डी वाला देखिए सही आंसर होगा। और ये कहाँ से चली थी? ये चली थी Bombay Victoria terminal, VT, Bombay Victoria terminal से कुर्ला हार्बर के बीच में ये चली थी। और फ्रेंड्स 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में पहली पैसेंजर ट्रेन जो थी वो चली थी भारत की, बम्बई से थाने तक चली थी ये वाली। ये कब चली थी? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम अखबार किसने प्रारंभ किया था? तो फ्रेंड्स भारत का प्रथम अखबार था बंगाल गजट, जिसे प्रारंभ किया था जेम्स ए हिक्की ने। इसमें देखिए डी वाला ही राइट आंसर होगा, और जिनका पूरा नाम था जेम्स अगस्टस हिक्की।
आगे देखिए, सामाजिक विकास का सर्वप्रथम वैश्विक शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो ये वाला शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था कोपेनहेगन, डेनमार्क की कैपिटल कोपेनहेगन में। डी वाला इसमें राइट आंसर है। ये वाला सम्मेलन जो था सामाजिक विकास का सर्वप्रथम वैश्विक शिखर सम्मेलन, इसे गरीबी सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है। अगला देखिए, भारत में स्वामी विवेकानंद का जन्मदिन इस रूप में मनाया जाता है। तो स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन मनाया जाता है यह राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में। ए वाला इसमें सही आंसर है और ये मनाया जाता है 12 जनवरी को। नेक्स्ट देखिए, हमारे राष्ट्रध्वज की चौड़ाई का उसकी लंबाई से अनुपात है। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आगे पीछे पूछ लिया, देखिए पजल करने के लिए चौड़ाई का लंबाई से अनुपात पूछा गया है, तो इसमें सी वाला देखिए राइट आंसर होगा दो अनुपात तीन, क्योंकि लंबाई से चौड़ाई का अनुपात होता है तीन अनुपात दो, तो इसमें चौड़ाई का लंबाई से अनुपात पूछा है तो इसका होगा दो अनुपात तीन। आगे देखिए, किस देश में राजा नहीं है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से अमेरिका में राजा नहीं है क्योंकि अमेरिका में प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट है। नेक्स्ट देखिए, श्रीलंका की करेंसी कौन सी है? फ्रेंड्स श्रीलंका की करेंसी है रूपी, श्रीलंका रूपी, इसमें बी वाला ये सही आंसर होगा। और दिनार जो है ये लीबिया की करेंसी है, टाका जो है बांग्लादेश की है और येन जो है ये जापान की करेंसी है। आगे देखिए, ओणम प्रमुख त्यौहार है, तो चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से ओणम जो है वो प्रमुख त्यौहार है केरल का, देखिए डी वाला इसमें राइट आंसर है। जबकि तमिलनाडु का जो प्रमुख त्यौहार है वो है पोंगल। और एक और तमिलनाडु का सबसे प्रमुख त्यौहार, वहाँ का फेमस त्यौहार है वो है जल्लीकट्टू बुल फेस्टिवल। ये वाला त्यौहार जो है वो तमिलनाडु में काफ़ी फेमस है। और देखिए कर्नाटक में जो त्यौहार है, कर्नाटक का फेमस फेस्टिवल है गणेश चतुर्थी। और आंध्र प्रदेश का त्यौहार जो है वो पोंगल आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है, ये फसल की कटाई का उत्सव के रूप में ये मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number one hundred seventy, Mount Everest was conquered in. Mount Everest पर इस वर्ष फतेह की थी, तो माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले चढ़ाई की थी उन्नीस सौ तिरपन में। सी वाला इसमें देखिए राइट आंसर है। माउंट एवरेस्ट को कब फतेह किया था? देखिए उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन को एडमंड हिलेरी जो कि न्यूजीलैंड के थे, एडमंड हिलेरी और शेरपा तेंजिंग नोर्गे जो कि नेपाल के थे, उन्होंने इस सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट को फतेह किया था। तो इसमें देखिए सी वाला ये सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इसी के साथ अभी हमने हॉस्टल वार्डन पोस्ट कोड 920 का ये पूरा पेपर जो था वो अभी डिस्कस कर लिया। आई होप कि आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और जल्दी ही मिलेंगे इस प्रकार के और वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।